नमस्कार दोस्तों आशा करती हम आप सभी लोग स्वस्त होंगे दोस्तों आज हम उत्राखंड के ऐसे मंदर के बारे में बात करेंगे जो उत्राखंड के रक्षक देवी के नाम से जाने जाती है हम बात कर रहे हैं धारी देवी मंदर की धारी देवी एक हिंदू मंदिर है जो भारत के उत्राखंड के गड़वाल शित्र में स्री नगर और रुद्र प्रियाक के बीच अलक नंदा नदी के तटपस तित है लोग मानते हैं कि पत्थर पर बनी देवी दिन धलने के साथ साथ लड़की महिला वो बुड़ी के रूप में अपना रूप बदलती रहती है धारी देवी को उत्राखंड की संगरक्षक देवी भी माना जाता है और उन्हें चार धामों के रक्षक देवी के रूप में पूजा जाता है धारी देवी मंदिर भारत के 108 शक्ति स्तलों में से एक है जो कि श्रीमत देवी भागवत द्वारा बताया गया है एक पुराणी कथा कैनूसा एक बार भेंकर बाड ने एक मंदिर को बहा दिया था और धारी देवी की मूर्ती धारो गाउं के पास एक चटान पर फस गई स्तानिय निवासियों का दावा है कि उन्होंने बिलाब की आवाज सुनी थी और एक दिववे आवाज में उन्हें मूर्ती को वहा स्तापित करने का निरदेश दिया था तब से मूर्ती वहीं स्तापित हो गई और हड साल नवरात्र के अफसर पर देवी कालिसौर की विशेस कि जाती है के दारनात में आए बाड का सीड़ा संबन भी धारी देवी को ही बताया गया है एक प्रियोजन कंपनी ने धारी देवी के मंदे से परतिमा को अपलिस्ट करने की ठानी थी गड़वाल के लोगों ने इनका विरोध किया और इसे विनाशकारी भी बताया था लेकिन कंपनी के अधिकारियों ने उनकी एक न सुनी और धारी देवी की परतिमा को 16 जून 2013 को अपलिस्ट करा दिया उसी दिन के दारनात में जल प्रेले आ गया और सैकडों लोग काल की गाल में समा गये और इस्तानिय लोगों भक्तों को भी उत्राखंड को धारी देवी के क्रो हो गया 1882 में एक इस्तानी राजा द्वारा भी इसी तरह का प्रियास किया गया था पर नाम सरु भूसकलन हुआ था और जिसे कैदानात विद्वस्त हो गया था आपको यह अद्वु जानकारी कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो को अंतक देखन के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद